आज हम बात करने वाले हैं, आप अपने फोन में वोईस टाइपिंग कैसे कर सकते हैं, तो अपने फोन में वोईस टाइपिंग करने के लिए सैटिंग्स को ओपन करिए, फोन के सैटिंग्स में आने के बाद नीचे आईए, नीचे आकर आपको मिलेगा एक ये वाला ओप्षन languages and input इस पर आप click करिए और ये option आपका more settings या फिर additional settings में हो सकता है तो यहाँ पर आप check कर सकते है languages and input या फिर languages and keyboard वाला option आपके phone में कहाँ पर है तो इस पर click करेंगे और जब आप इस पर click करेंगे तो नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा default input keyword या फिर default input method इस वाले option पर click करिए click करके यहाँ पर आपको मिलेगा keyboard अगर आपको keyboard नहीं मिलेगा तो आप google play store को open करिए उपर search पर click करिए और search करिए keyboard search करने के बाद जी वोड को यहाँ से install करिए और install करने के बाद settings में जाएंगे languages and input option में तो पहले नीचे से इसे चालू करेंगे जी वोड को ok करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको show कराएगा default set करने के लिए तो जी वोड पर click करिए by default इसे set करने के बाद whatsapp को अपने phone में open करेंगे यहाँ पर एक chat को open करेंगे no thanks करेंगे आपका by default जी वोड set हो जाएगा उसके बाद आपको मिलेगा settings का option यहाँ पर settings पर click करिए नीचे voice typing पर click करके voice typing अगर आपका चालू नहीं है तो इसे यहाँ से चालू करेंगे उसके बाद back आईए अब उसके बाद languages पर click करिए अगर हिंदी में voice typing करेंगे तो add keyboard पर click करके हिंदी को यहाँ से add करके done करेंगे अब उसके बाद आप यहाँ से बाहर आ सकते हैं अब voice typing करने के लिए माइक वाला option मिलेगा इस पर click करिए permission को allow करिए hello और अगर हिंदी में voice typing करेंगे तो space बार पर click करके रखेंगे हिंदी सलेक्ट करेंगे और अब try करेंगे hello तो देख सकते हैं voice typing इस टाइप से आप कर सकते हैं English और हिंदी में किसी और language में करेंगे तो keyboard में वो language को add करके कर सकते हैं तो वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें